hit and run इन दो अक्षरों से आप बहुत ज़्यादा फेमिलियर हो गई एंड हाल फ़िलहाल में ऐसा रूल भी पास आउट पास हुआ है कि ट्रक ड्राइवर के खिलाफ कि hit and run पे उतन, उनको इतना सज़ा और इतनी जो है फ़ाइन भरना पड़ेगा। तो मैं इसका एक थोड़ा सा डिटेल में एक छोटी सी वीडियो बनाना चाहूँगा थोड़ी डिटेल में। तो hit and run होता है कि आप किसी को मारो या किसी को ठोको तो आप एकदम फरार ना हो जाओ। आपको वहाँ रुकना पड़ता है, आपको वहाँ पे पुलिस को फ़ोन कर देना चाहिए और उनको सारी बात बतानी चाहिए, क्योंकि अगर आप hit and run करते हो तो वो एक फैलनी है, वो एक गैर कानूनी चीज़ है। हिट एंड स्टॉप ये प्रोटोकॉल है। ऑफकोर्स ये प्रोटोकॉल फॉलो नहीं होता है। तो मे भी सरकार ने इस चीज़ को इसलिए निकाला हुआ ताकि ये जो रूल का उल्लंघन करते हैं, hit and run कर देते हैं, अगर एक्सीडेंट भी हुआ है तो आपका कर्तव्य है हिट करके स्टॉप कर देना। हिट करना नहीं, लेकिन अगर एक्सीडेंट हो जाए तो हिट करके रुक जाओ। अगर आपने हिट करके स्टॉप करके कहीं पे और पुलिस को कॉल कर दिया तो आप पे ऐसा hit and run का केस नहीं बनने वाला। आपको एक्सीडेंट के हिसाब से आप प्रोसिक्यूट होंगे और एक्सीडेंट में जनरली केस, जनरली लोगों को अगर एक्सीडेंट है वो सचमुच सज़ा नहीं होती। Hit and run पे अगर आपको एक्सीडेंट भी होगा तो भी वो फेलनी हो गई और आपको जेल होने वाली है। लेकिन एक बहुत ही डीप साइकोलॉजी है। ऑल्दो आप देख पा रहे होंगे मैं स्पोर्ट्स का बिजनेस करता हूँ <laughs> लेकिन I have a masters in clinical psychology and इसमें मैं एक साइकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहूँगा। जब भी हम किसी क्राइसिस या किसी फाइट पे आ जाते हैं तो हम, आपने सुना होगा हम दो इमोशंस पे काम करते हैं, फाइट और फ्लाइट। फाइट होता है उस चीज़ को डट के उसका मुकाबला करना और लड़ाई करना, झगड़ा करना, जो आपको दे रहा है उसको वापसी उस हिसाब से देने का <laughs> जवाब। और एक होता है फ्लाइट मोड कि भाई सब कुछ छोड़ छाड़ के भाग जाओ। अगर कोई मेरे से लड़ने आ रहा है तो या तो मैं उसको लड़ूंगा या ये होगा फाइट मोड, और फ्लाइट मोड कोई मुझे लड़ने आ रहा है मैं भाग जाऊंगा। ये दो हमारे रिस्पॉन्सेज जो होते हैं वो डोमिनेट करते हैं क्राइसिस या फिर फाइट की सिचुएशन पे। तो जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं तो सबकॉन्शियसली हम पहले से ही कहीं ना कहीं, कहीं से कहीं जा रहे होते हैं, तो पहले ही हम फ्लाइट मोड पे होते हैं और कहीं एक्सीडेंट हो जाता है, भगवान ना करे लेकिन हो जाता है, तो हमारा इमोशन अभी भी उस फ्लाइट मोड पे है। तो हम वो फ्लाइट मोड को कुछ समझ नहीं आता, क्योंकि यार परेशानी के वक्त अच्छे पैरों, अच्छे खासों के हाथ पैर फूल जाते हैं। तो हम वैसे ही पहले फ्लाइट मोड पे कहीं जा रहे हैं, फ्लाइट मोड पे, एंड अगर हमसे कहीं हिट हो गई तो हम फिर भी फ्लाइट मोड पे चलते रहेंगे। बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही क्रेजी है, बहुत ही साइकोलॉजिकल इसमें स्ट्रेंथ चाहिए होती है वो एक्चुअल स्टॉप करके उस चीज़ से फाइट करने की, क्योंकि ये एक साइकोलॉजिकल इशू है रादर देन मॉरल इशू। हम क्योंकि फ्लाइट मोड पे ही जा रहे हैं, हम वैसे ही फ्लाइट है हमारे दिमाग में, तो अगर कहीं से कहीं क्राइसिस या कहीं प्रॉब्लम हो गई तो हम उसी, बहुत आसान होता है उसी फ्लाइट को, उसी इमोशन, इमोशंस को फॉलो करना और वहाँ से निकल के भग जाना। बहुत ही ज़्यादा मेहनत, मुशक्क़त और लड़ाई करनी पड़ती है अगर आपको उधर बैठ के डट के मुकाबला या कि डट के उस सिचुएशन का मुकाबला करना पड़ता है। तो मुझे लगता है रादर देन ऐसे टफर रूल्स से ज़्यादा हमें साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग दिया जानी चाहिए कि भगवान ना करे हमारे, हम हर बच्चों को, हर ट्रक ड्राइवर्स को ड्राइविंग टेस्ट के टाइम, मैं तो कहूँगा ड्राइविंग टेस्ट के टाइम पता नहीं हम एच बनाना सिखाते हैं, एल बनाना सिखाते हैं, हर साइन के बारे में पूछते हैं, लेकिन एक साइकोलॉजिकल टेस्टिंग होनी चाहिए। और भाई साहब मैं बता रहा हूँ, अगर आप अच्छे ड्राइवर भी हो ना तब भी ये इतने ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी है ना इंडिया में कि आपको लाइसेंस नहीं मिलता। बट एक साइकोलॉजिकल टेस्टिंग होनी चाहिए कि आपको वो सिखाया जाए, एक आपके अनकॉन्शियस में बात एम्बेडेड कर दी जाए कि हिट के बाद आपको रन नहीं करना, हिट के बाद फ्लाइट मोड पे चल कहीं जा रहे हो तो उसे चलते नहीं रहना, उसको रोकना है। इस चीज़ को हमें लगता है एजुकेट करना चाहिए एंड फिर शायद हमारे hit and run के केसेस कम हो जाएं। जब हम ये समझ पाए कि हम ऑलरेडी फ्लाइट मोड पे हैं, कहीं हिट कर दी तो उस फ्लाइट ही नहीं करना, प्रॉब्लम को डट के उसका सामना करना है, तब हम हिट एंड स्टॉप करेंगे।